Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and in this video we gonna do the data interpretation question from the KVS Madaan. So if you are new in my channel and haven't subscribed my channel till yet, please subscribe it now. Guys, इस वीडियो में हम क्वेश्चन करेंगे आपके KVS madaan के, और जैसा कि आपको पता ही है हमने एक सीरीज चला रखी है जिसपे मैं KVS madaan के जो unsolved क्वेश्चन हैं पेपर फर्स्ट के लिए, जो आपके हेल्पफुल रहेंगे UGC NET paper first के लिए, उन सबको जो unsolved क्वेश्चन है वो यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस आपको सबसे जल्दी और आसानी से मिल सके। This is Caffeine Shot, let's get started. So guys, question number six, question number fifth तक हम पहले कर चुके थे, राइट। I hope आपको, uh, मेरी वीडियो देखी हो आपने वो वाली वीडियो। अब हम बात करेंगे question number six to question number ten. यहाँ पर उन्होंने एक डाटा दे रखा है, आ, जो कि बच्चे अपीयर हुए हैं, फाइव स्कूल्स के बच्चे हैं और 2004 से 2008 तक अपीयर हुए हैं। ओके, now question क्या कह रहा है? क्वेश्चन सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर उन्होंने लिख रखा है the number of student who appear from the school E, school E in 2004, 2004। तो, आ, ई में 2004 में कितने बच्चे हैं? 780। Is approximately what percentage of the total number of student who appear from all the school together in that year, from all the school together in that year. That mean जो ये सारे बच्चे हैं, जो ये सारे बच्चे हैं उनका 780 कितना परसेंटेज आता है या फिर कितना परसेंटेज में है, राइट। तो 780 यहाँ पर है हमारे पास और ये निकालना है कितना परसेंटेज है कि इन सब का, इन सब का। तो यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं 650, 760, 820, 800, 780। So 0 0, 5 and 6 11, 2 13 and 8 21, carry on 2, 6 and 2 8, 7 15 and 8 23 and again 8 31 and 7 38. This is 3810. तो उन्होंने हमसे पूछा है कि 780 कितना परसेंट है आपका 380 का। सो गाइस, जैसे कि आपको पता ही है 381 इसका कितना हो गया 10%। अगर मैं अप्रोक्सीमेटली देखूं तो 380 का 760 होता है, 380 नॉट 381, यहाँ पर मैं 380 ले रहा हूँ तो 760 होता है। अगर मैं 381 का लूँगा तो यहाँ पर 762 हो जाएगा। तो यहाँ पर अराउंड ये कितना है 780, that mean ये हमारा कितना हो जाएगा 20%। और अभी भी ये छोटा है, यानी कि ऑप्शन में जो 20% से अबव होगा वही मेरा ऑप्शन होगा। तो मैंने यहाँ पर देखा हमारे पास ऑप्शन जो आ रहे हैं वो आपके ऑप्शन आ रहे हैं 20 और 25%।
नाउ यहाँ पर मैंने देखा अगर मेरा 25% तो हो ही नहीं सकता, वाई? बिकॉज देख लीजिए आपका 10% है 381, या फिर आप ले सकते हो 380। इसका अगर आप हाफ करोगे 190, जबकि 780 और 762 में सिर्फ और सिर्फ कितने का फ़र्क है, 12 18 का फ़र्क है, राइट। तो यानी कि 10% कितना हो जाएगा हमारा, 10% आपका हो जाएगा 190, और इसका भी हाफ करेंगे तो ये आपका हो जाएगा, आ, नाइन जा और 95, यानी कि ये हमारा हो गया 5%। 5% हमारे पास 20 की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पे, मैं यहाँ पर दोबारा दिखा देता हूँ। मैंने चेक करा कि मेरा जो 20% है वो मेरा आ रहा है 762, आंसर कितना चाहिए 780, राइट। मेरे पास दो ऑप्शन है 20 और 25%। नाउ मैंने देखा 20 तो कम बैठ रहा है, क्या 25 हो सकता है? मैंने 5% और निकाल लिया। 5% कैसे निकाला? आपका 10% कितना हो गया 190, 10% है 190, इसका आधा कर देंगे, 10 का आधा 5, 190 का आधा 95। जबकि यहाँ पर मेरा 5% आ रहा है 95, लेकिन मेरा 780 और 762 में सिर्फ कितने का फ़र्क है, 18 का। दैट मीन यहाँ पर 25% तो बहुत ज़्यादा हो ही जाएगा। आंसर क्या आएगा आपका 20%, राइट। इस तरीके से गाइज आपको स्मार्ट वर्क करना है, हार्ड वर्क नहीं करना है। प्रॉपर कहीं आप आंसर निकालने लग जाओ तो फिर ना ही आपका क्वेश्चन पूरा हो पाएगा, ना ही आप एक्यूरेट आंसर पे पहुंच पाओगे। बिकॉज कई बार क्या होता है data interpretation में they will ask you the approximate answer, okay. और जैसे कि मैंने पुरानी वीडियोज में बता रखा है, आपके पास एक क्वेश्चन के लिए अराउंड एक मिनट आपने अलॉट कर रखा है, ओके। तो इस हिसाब से चलिए, ज़्यादा उसमें हार्ड वर्क नहीं करना है, स्मार्ट वर्क करना है, ओके। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलते हैं। What is the average number of student who appear from the school B in all together. जो स्कूल बी है उसका हमें क्या निकालना है, एवरेज। तो यहीं पर ही हम क्या कर लेते हैं, इसका टोटल कर लेते हैं। आइए टोटल देख लेते हैं। 0 0 6 4 10 and 2 12 8 20 and 4 24, carry on 2 7 और 7 14 एंड 2 16 16 एंड 16 32 और 4 40, दैट इज सम तो आपके पास आ गया 4040। कितने हैं आपके ईयर, कितने हैं 1 2 3 4 5, डिवाइडेड बाय 5 कर लीजिएगा। क्या 808 आंसर आ रहा है?
808 एक्यूरेट आपका आंसर आ रहा है। That is आपने यहाँ पर क्या निकाल दिया है, एवरेज निकाल दिया है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, the number of student who appear in 2006 from school A. 2006 ये रहा, स्कूल ए ये रहा, कितने बच्चे अपीयर हुए हैं, 800। Is what percentage of the total number of student who appear from school A all together. वो कह रहा है जितने सारे बच्चे ए में अपीयर हुए हैं सारे ईयर्स में, उसका 800 जो है कितना परसेंट है या फिर कितना परसेंटेज में है। ओके, तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसको टोटल कर लेंगे, 0 5 and 5 and 5 15, carry on 1 7 6 and 1 7, 7 and 7 14, 14 और 8 22, 22 और 7 29, 29 और 8 37। तो 3750 है टोटल नंबर। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं आपके, 3750। हमें निकालने की है ए में कितने बच्चे हैं आपके 800, राइट। तो इसका परसेंटेज देख लेते हैं, that is ये आपका 10% हो गया। इसको क्या करता हूँ, मेरे को 800 चाहिए, अप्रॉक्सीमेट डबल कर देता हूँ, that is multiply by 2 कर लेते हैं, 375 का ये आपका हो जाएगा 50, कैरी ऑन 1 एंड 3 2 जा 6, 750। तो ये आपका हो गया 20%, यानी कि 20% से ज़्यादा होंगे। तो 20% से ऑप्शन सारे ही ज़्यादा हैं, यानी कि हमें और निकालना पड़ेगा, राइट। बच्चे कितने चाहिए आपको, 800, आपके पास कितने हैं 750। कितने बच्चों की कमी है, 50 बच्चों की कमी है। ओके, 10% आपका कितना है, 375, राइट। अगर मैं यहाँ पर 10% जोड़ता हूँ तो काफ़ी ज़्यादा आएगा। मैं क्या करता हूँ, मैं इसका 1% ले लेता हूँ। 1% कितना हो गया, 37.5, यानी कि 1% जोड़ता हूँ मैं यहाँ पर 37.5, राइट। अब मेरे पे कितने बच्चे रह गए, 50 बच्चे ऐड करने थे, 37.5 मैं ऐड कर चुका हूँ, मेरे पे रह गए हैं 12.5, यानी कि अगर मैं एक और परसेंट ऐड करूँगा तो वो ज़्यादा हो जाएगा। अगर मैं एक और परसेंट ऐड करूँगा, because eight, एक परसेंट कितना है 37.5, मेरे को चाहिए कितना 12.5। अगर मैं एक परसेंट और ऐड करूँ यानी कि 37.5, तो ये तो बहुत ज़्यादा ही हो जाएगा, यानी कि 20 ये और 21 ये, 20 ये और 1 ये 37 पॉइंट हो गए, मतलब 21 पॉइंट समथिंग में कोई आंसर आ रहा होगा। अगर आप ऑप्शन देखेंगे ऑप्शन नंबर बी। आपको पूरा मैंने आपको बताया नहीं निकालना है ना, मैंने आपको पूरा एक्यूरेट निकाल के दिखाया है। This is the trick, this is how you gonna solve the data interpretation 1 minute में एक क्वेश्चन, राइट। आप देख रहे हैं 21.33 ही आपका आंसर होगा, आप चेक भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ चलते हैं। What is the ratio between the total number of student who appear in 2004 and 5 from the school C and D. 2004 and 5 में सी एंड डी में कितने कितने बच्चे अपीयर हुए हैं 2004 में एंड 2005 में। इन दोनों को ऐड कर लेते हैं। बात करते हैं जब हम सी की, राइट। सी में कितने बच्चे हुए हैं, 0 एंड 0, 0, 2 और 6 8 एंड 8 और 8 16। डी की बात कर लेते हैं यहाँ पर, डी में भी 0 एंड 0 इज 0, 0 और 8 8 एंड 8 एंड 7 15। तो ये बच्चे अपीयर हुए हैं, उन्होंने हमसे क्या पूछा है, रेशो पूछा है, यानी कि सी और डी का रेशो पूछा है। 2004 पहले है, 2004 पहले है, 2005 बाद में, 2005 बाद में है। 0 से 0 कैंसिल हो गई। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो, अ, 2 8 जा एंड 2 4 जा, 2 7 जा एंड 2 9 जा। तो 84 रेशो 79, क्या कोई ऑप्शन आ रहा है? ऑप्शन नंबर ए आपका, यही आपका करेक्ट आंसर है। What is the average number of student who appear from the given schools in 2007? 2007 में वो पूछ रहा है आपके एवरेज, that is ये जो सारे बच्चे हैं इन सबको आप ऐड कर लीजिए, इन सारे बच्चों को ऐड कर लेते हैं। उसके बाद हमें क्या निकालना है, उसका एवरेज निकालना है। तो total number of student divided by number of student, right, sum of observation divided by total number of observation. तो इनको ऐड कर लेते हैं हम, आइए ऐड करते हैं। यहीं से भी आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं, 0 0 0 0 एंड 0, लास्ट में आएगी 0। 5 and 8 13 and 2 15, 4 19 and 9 28, carry on 2, 7 and 8 15 and 15 and 9 24, 24 और 8, 24 और 8 32, 32 और 7 39 एंड 2 41, 4180 आया है आपका सम ऑफ ऑब्जर्वेशन। कितने स्कूल्स हैं टोटल? 5 स्कूल्स हैं, डिवाइडेड बाय 5, 5 8 या 40, 18 बचा, 5 3 या 15, 30 बचा और 5 6 जा थर्टी। तो eight three six, eight three six, option number second, right. तो गाइज इस तरीके से आपको data interpretation के क्वेश्चन करने हैं। जितना आप क्वेश्चन करोगे उतना आपके लिए यूजफुल रहेगा, बिकॉज ये क्वेश्चन ऐसे हैं आपके फाइव क्वेश्चन आने हैं और टोटल टेन मार्क्स के क्वेश्चन आने ही आने हैं। तो गाइज अगर आप इनकी मेहनत करोगे, राइट, अगर आपको नहीं पता है कैसे कैसे करना है तो आप कुछ मत करिए, बस आप मेरे यूट्यूब चैनल से जैसे जैसे मैं कराता जा रहा हूँ आप वैसे वैसे करते चलिए। मैं आपको गारंटी देता हूँ out of five question, out of five आप थ्री क्वेश्चन बिल्कुल एक्यूरेट करेक्ट करके ही आएंगे। और it might be possible that you can do five out of five, right. I will not guarantee that you can you know do the five out of five, but yeah definitely आप फाइव में से थ्री क्वेश्चन तो पक्का करके आएंगे। सो गाइस पेपर वन की एक साथ तैयारी करेंगे, अच्छे से तैयारी करेंगे और जेआरएफ को टारगेट करेंगे, नेट को टारगेट नहीं करना है। जेआरएफ को जब आप टारगेट करोगे तो नेट अपने आप ही क्लियर हो जाएगा। ओके, अगर गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें, एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। हम आपको ऐसी और ज़्यादा यूज़फुल वीडियो प्रोवाइड करवाते रहेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, keep smiling, keep gathering lots of memory. This is Caffeine Shot, thank you all of you.